कि आज से हम वेदना खंद के उपर चर्चा शुरू करेंगे समझने का प्रयास करेंगे वेदना को और उसके अनित्य दुख और अनात्म सुभाव कर अधर्थम थोड़ी देर सित्य को एकागर कर लेते हैं कि आज से हम वेदना खंद कर लेते हैं कि आज से हम वेदना खंद कर लेते हैं झाल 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 कर दो झाल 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 आए हम समझने का प्रयास करते हैं वेदना के बारे में वेदना यू है काई बारे बढ़ चुके हैं अरूप इनो खंदा वेदना इसे अरूप इनो खंदा इसका कोई रूप नहीं है एक mental factor है मन से महसूस होता है समान्य भाषा में कहें हमें कैसा लगता है वेदना कैसे होती है इस पर भी हम कई बार चर्चा कर चुके हैं एक सुत्ह जो बहुत बार बार आता है ता पाहिं निकोई कैसे उत्पन होती है कैसे उत्पन होती है इस दी ओरीजिन आफ वेदना मदू पिंडे का सुत्ह हमने कई बार चर्चा की है कोट किया उसको बजीम निकाय का अठा रहे हैं सुत्ह वेद बहुत बार कोट करता हूं सकता आप शायद याद हम तच तच याँ इन सांस तच शब्द की भी अपनी सीमा है क्या हम सामानने था हम तच से समझते हैं कि कोई चीज़ छू रही है पस्ड का मतब है तो बड़ा अजीब लगता है कि पास से भी मेंटल आपके हमारा समाने तच से जो तात्वर्य होता है कि छू रहा है कोई मैं इसको छू रहा हूं क्या उसमें महाकच्चान समझाते हैं चक्कुंच पडिच्च रूपेचे उपज्यती चक्कु विन्यान तिन्नम संगति भस्ष पच्या वेदना तो उन्हों के बारे में यह उनकी की डेफिनिशन है अगर हम ठीक से समझ में चाहें एक चक्षू पे और रूप के अधार पर चक्कुंच पडिच्च रूपे चकु और रूप के इंटरेक्शन से उपज्यती उत्पन होता है चक्षू विज्ञान आख ठीक है रूप सामने है और और भी की कंडिशन से जैसे हम सभी जानते हैं लाइट होनी चाहिए हमारा ध्यान उस तरफ होना चाहिए वो सब कंडिशन भी हो बट यह प्रॉमिनेंट कंडिशन इसी लिए जब भी प्रतित्य से मुत्पाद को पढ़ते हैं या ति प्ठान को पढ़ते हैं तो वह प्रॉमिनेंट कंडिशन को बताते हैं तो अल्वेज कीप इन माइंट तो चक्षु और रूप का जो इंट्रेक्शन होता है उस पर उत्पन होता है चक्षु विज्ञान मतलब चक्षु विज्ञान मतलब देखना और तिन्नम संगति भस्व तीनों चीज़ें हैं आख है अब्जेक्ट है और चक्षु विज्ञान है दो रूप हैं और एक मेंटल फैक्टर है उनका संगति मतलब उनका कॉडिनेशन जब उन तिन्नों का कॉडिनेशन होता है तो कॉडिनेशन इस कंपलीट प्रोस्सस अब कॉडिनेशन इस कंपलीट अन देन पर सपच्चेया वेदना उसके आधार पर वेदना जाती है अन दिस वेदना अराइजिस अलॉंग विद चक्षु इज्ञाना कह रहे हैं कि वो इस तरह से होता है पर हमने समझा हुआ है तक पठान में कि कि यृटि शत्तारों रूप नोखन दो सहजात पक्चे न पक्च्चेयों अन्यमन्य पक्च्च्चेयों ठीक से समझा हुआ है तो साथ साथ जाते हैं तो यह क्या हुआ फिबेदना जो अनुगों हुआ हमें कैसा लगभा आख से रूप देखा अगर सामाने बाशा में कहीं आख ने रूप देखा और हमें वो सुन्दर लगा या पत्सूरत लगा या न्यूट्रल लगा न्यूट्रल लगता है तो प्रीय लगता है बत्सूरत लगता है तो अपरीय लगता है और न्यूट्रल लगता है उसे खाँ अधुख्राद सुखद इस तरह से तीन तरह की वेदनाएं प्रॉमेनेंटली बताई जाती है और ये वेदना कहां कहां जागेगी हर इंद्रिय के द्वार पर जागेगी तो उसी में आगे बताते हैं कि जैसे चक्षु पर हो रहा है ऐसे ही वो अन्य इंद्रियों के द्वार पर भी होगा गानंच पतिक्या गंदेच अपज्यति गान विन्ःनम तिन्नम संकति पष्षण पच्या डेधना झीव पतिक्या रसेच अपज्यति जीव विन्ःनम and so on, kaya, mana, sota, so at every sense door, same process happens. और उसको vedana कहा जाता है. तो vedana जो हर इंद्री के द्वार पर जागेगी और prominently, usually उसको तीन तरह के vedana है कहा जाता है. सुख vedana, दुख vedana, अदुख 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 vedana. तो ये तीन तरह के vedana है. जनरली ये तीन तरह के vedana ही कही जाती है. और क्यों छे इंद्रियों के द्वार पर जाती है, तो कभी-कभी उनको separately भी identify करते हैं. So, they become 18 types of vedanas. Just to say that. हम लोग शरीर पर जो touch होता है, उससे वेदना जो जाती है, उससे काफी familiar है. तो कि हमारी सादना का आधार अधिकतर समय वो वेदना रही है. लेकिन जो दूसरी इंद्रियों के द्वार पर हैं, वो उन देख नहीं पाते हैं, आदत नहीं है. क्या होता है, अगर वेदना को नहीं देखेंगे, तो क्या होगा, प्रतिक्रिया होगी, और प्रतिक्रिया कैसे होती है, वो भी हमने समझा है, पतिच्य समुझपाद में, पतिच्य समुझपाद की जो कडिया हैं, वो क्या आती हैं, इसके समझाने के लिए? सलायतन पच्या फस्स, फस्स पच्या वेदना, वेदना पच्या धना, तनहात। सलायतन पच्या इंग्रियों के द्वार, उस पर कांटेक्ट हुआ, और उस कांटेक्ट के कारण वेदना हुई, और उस वेदना पछ अगर भी हमने ठीक से नहीं देख पाए, उसको उसके प्रतिप्रतिक्रिया हो जाती है, और प्रतिक्रिया होके, त्रिशना जाग जाती जो अल्टिमेटली दुख्का कारण देती है। इसलिए वेदना को ठीक से देख पाना बहुत आवश्यक है। और वो हमें आदत नहीं है, इसलिए हम मालूम ही नहीं पढ़ता है। हम नियंतरता से आख से देखते रहते हैं चीजें। मालूम ही पढ़ता है कि राग जाग रहा है कि तुरिश आग रहा है। हाँ कोई प्रतिक्रिय हो जाए, तो पता चलती ही वह हो। उस्वा आ गया यह देखके, यह बहुत राग जाग गया तो मालूम पढ़ने लिगता है। सबस्ट है कि साधना के लिए अगर हम वेदना को देख पाएं, उसका भ्यास कर पाएं तो बहुत लाब होगा हमारे को साधना की साधक की दृष्टी से बहुत लाब होगा। तो हम कोशिश करेंगे हर इंद्रिय के द्वार पर वेदना को जानने की पैचानने की कोशिश करेंगे और यह जानने की को अपने पता चल जाता है कि वो सुखद है कि दुखद है तो अब चक्षु के द्वार पर अगर देखना हों तो क्या करेंगे। कि कुछ औबजेक्ट को देखना होगा एक स्टटिक जादा पता नही चल पाता यह हमारी इतना स्ट्रॉंग नहीं पता ही जल पाता वेजना क्या है पृतिक्रिया हो जाती है तो थोड़ा ज्यादा ग्लेरिंग ऑब्जेक्ट रखें तो शायद हमको कुछ महसूस हो तो I'll show you some videos one by one तो आप खूप सजग होके प्रीज कीप यूर आईस अन दे स्क्रीन खूप सजग होके उनको देखिये और सजग किस सेंस में रहना है कैसी वेदना हो रही है अब दिखे क्या वेदना पकड़ पाते हैं कि प्रतिक्रिया पहले हो जाती है वेदना वाद में सुछते रहते हैं क्या हुआ and it's very likely that it will happen because we have not trained ourselves in that direction तो मैं पुछ करता हूं से वीडियो I hope I'll be able to play them अब मेरे स्क्रीन देखार है यश्ट यश्ट okay so i just as a screen change your path let's just be aware how the वेदना is changing So I have selected some starkly strong visuals, just say at least कुछ तो पता चाले. Just keep your eyes on the screen and see how the mind is perceiving them, pleasant, unpleasant, neutral, or if there is already reaction to them. All right? So, let's see. Thank you. Let's see. झाल झाल वट् प्रूच्ण प्रूम ने समभच आस को से wonder मैं म् झाल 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 I'll play it again so that you can is it creating pleasant feeling unpleasant feeling or neutral feeling it's quite tough to figure it out but I'll play it out that small clip again I'll play it again झाल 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 I'll see yet another झाल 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 झाल